देखिए, भारत का संविधान यानी Indian_Constitution, भारतीय संविधान का निर्माण से लेकर हम पूरी तरीके से टॉप लेवल तक चलेंगे। सबसे ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं निर्माण से, यानी संविधान_सभा से। क्वेश्चंस पहला यही बन जाता है कि भारतीय संविधान का गठन कैसे हुआ, ठीक है ना। तो याद रखना है कि भारतीय संविधान का निर्माण संविधान_सभा द्वारा किया गया है, और अगर क्वेश्चन में पूछे कि किसके अनुसार किया गया है, तो संविधान_सभा का गठन किसके अनुसार, कैबिनेट मिशन। ये क्वेश्चन एग्जाम में 100 से भी ज्यादा बार पूछा जा चुका है छोटे और बड़े एग्जामों में। याद रखिएगा कि कैबिनेट मिशन 1946 का ही क्या माना गया है, आधार माना गया है, जिसमें इस संविधान गठित हुआ है। क्लियर है? यह पॉइंट फैक्ट है, स्टार बना के इसको लिख लेना है। बात करते हैं अगले पॉइंट की, जो दो पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, पॉइंट नंबर नेक्स्ट और पॉइंट नंबर नेक्स्ट। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? यहां से दो दो क्वेश्चन बनेंगे, यानी चार क्वेश्चन बनेंगे इन दो लाइनों से। बोलेगा ये बताइएगा कि भारत की का जो संविधान था उसमें जो पहली बैठक हुई थी वो कब हुई थी? तो याद रखिएगा भारतीय संविधान की जो प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, और इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि यह बताओ कि जो भारतीय संविधान का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था वो कौन था। तो याद रखिएगा स्टार बना के आपको लिखना है कि भारतीय संविधान की जो 9 दिसंबर 1946 को बैठक हुई उसमें अस्थायी अध्यक्ष कौन है? ये डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। याद रखिएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में 9 दिसंबर 1946 को एक अधिवेशन हुआ जिसमें सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। पॉइंट नंबर नेक्स्ट, दो दिन बाद, जस्ट दो दिन बाद यहीं से दो क्वेश्चन बनते हैं। कहता है भारतीय संविधान का अस्थायी अध्यक्ष कौन है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अस्थायी अध्यक्ष में सच्चिदानंद लगाना है और स्थायी अध्यक्ष में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लगाना है। तो दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक हुई और संविधान_सभा का स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। यह दो पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, तो इस कड़ी को मत भूलना। क्लियर है? अगला पॉइंट आता है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता वाली प्रारूप समिति ने संविधान का निर्माण किया। मतलब क्वेश्चन बनता है कि यह बताओ कि भारतीय संविधान में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे। तो बहुत सारे बच्चे परेशान हो जाते हैं, लेकिन सिंपल सा क्वेश्चन है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष पूछता है तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अब बात ये यहीं पर नहीं थम जाती है, क्वेश्चन यहां से ये बनता है, स्टार बना के अगला पॉइंट और यहां पर क्या कर लेना, ऐड कर लेना। तो यहां पर लिखना है कि प्रारूप समिति में कितने अध्यक्ष होते हैं, कितने सदस्य होते हैं। अध्यक्ष तो एक ही होगा, कौन है? भीमराव अंबेडकर साहब हैं।
टोटल कितने सदस्य होते हैं? तो याद रखना है कि प्रारूप समिति में सात सदस्य होते हैं टोटल। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। चलें अगला जो स्लाइड है, ऐसी स्लाइड हम 55 स्लाइड देखेंगे, इसलिए बहुत फोकस से देखना है। मुझे पता है कि मेरे फेफड़े अंत तक फट जाएंगे, मुझे पता है, क्योंकि चिल्लाने में क्या होता है कि भैया सब कुछ बिगड़ जाता है, लास्ट लास्ट एंड तक जाएंगे। तो पूरी तरीके से बहुत ईमानदारी से इस वीडियो को वॉच करिएगा। सब्सक्राइब कर लें गुरुजी वर्ल्ड, क्योंकि पूरे साल का करंट अफेयर पूरी तरीके से हर सब्जेक्ट का वीडियो आपको मिलेगा, चाहे भूगोल हो, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे इतिहास हो, एक वीडियो में सब कुछ मिलेगा, इसलिए सब्सक्राइब करें ईमानदारी से। अगला पॉइंट ये आता है कि ये बताओ कि भारत_का_संविधान निर्मित कब हुआ और भारत_का_संविधान लागू कब हुआ। देखिएगा दो पॉइंट है जिसमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं। जब भी क्वेश्चन में देखिए ओवर कॉन्फिडेंस में क्वेश्चन मत करना एग्जाम हॉल में, जब क्वेश्चन पूछे तो उसको सही से पढ़ना। जब क्वेश्चन में यह पूछे कि भारत_का_संविधान कब निर्मित हुआ तो आंसर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। जब क्वेश्चन में यह पूछा जाए कि भारत_का_संविधान कब लागू हुआ तो आंसर होगा 26 जनवरी 1950। याद रखिएगा, भूलना मत। जब क्वेश्चन में पूछा जाए कि भारतीय संविधान कब तैयार हो गया, कब अंगीकृत हुआ, कब अधिनियमित हुआ, कब पूरी तरीके से रेडी हो गया, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। और जब पूछे कि कब जो है लागू किया गया तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। क्यों? क्योंकि भारत इसी दिन से गणतंत्र बना था, है ना। तो यह बात आपको याद रखना है। याद रखिएगा 1930 का जिक्र किया जाता है क्योंकि 26 जनवरी 1930 के रूप में हम मनाते हैं। चलिए इसी को हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। अगला पॉइंट आता है कि मूल संविधान जिस समय भारत_का_संविधान बना था, एक चीज याद रखिएगा, यहां से यह पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मूल क्या होता है? मूल वो वर्ड होता है जो स्टार्टिंग में चीजें बनती हैं। जैसे, जैसे अगर हम बात करें कि जब संविधान बना था उस समय कितने भाग थे? 22 भाग थे। कितनी anusuchiyan थी? 8 anusuchiyan थी तथा 395 अनुच्छेद थे। वर्तमान में अगर पूछा जाए तो वर्तमान में 22 भाग हैं, 12 anusuchiyan हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन दो तरीके से स्टार बना के अपने नोट्स में मेंटेन करना। क्वेश्चन में ये लिख लेना है कि मूल संविधान में anusuchiyan कितनी थी, तो आंसर लिख लेना है 8। और क्वेश्चन में यह पूछे कि वर्तमान संविधान में anusuchiyan कितनी हैं, तो आंसर है 12। तो मूल संविधान का मतलब होता है जो पहले बना था, वर्तमान का जो चल रहा है। जिस समय संविधान बना था उस समय 8 anusuchiyan थीं और जब अब चल रहा है संशोधन हुए तो 12 हो गई। क्लियर है? भारतीय संविधान का दो तिहाई भाग यानी दो बटे तीन जो भाग है वो 1935 अधिनियम के द्वारा लिया गया है। भारतीय शासन अधिनियम 1935 एक ऐसा अधिनियम है जो संविधान की एक मजबूत कड़ी है, जहां से संविधान का निर्माण हुआ है। तो दो बटे तीन हिस्सा जो है संविधान का क्या है, 1935 से लिया गया है। भारतीय संविधान के निर्माण में विभिन्न देशों के लिए जो तत्व लिए गए हैं, जितने भी तत्व लिए गए हैं, जैसे हमारा जो है मूल कर्तव्य कहां से लिया गया है, मूल अधिकार कहां से लिया गया, ये भी सब जानेंगे। अगर मैं छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछ दूं, ये बताओ कि प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है, तो लगभग लगभग निन्यानवे परसेंट बच्चों को नहीं पता होगा। एक परसेंट बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब जानते होंगे कि प्रस्तावना की भाषा किस संविधान से लिया गया है, यानी किस देश से ली गई है। हमको सबको पता है कि मूल अधिकार अमेरिका से लिया गया है, मूल कर्तव्य रूस से लिया गया है, नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, सबको पता है। लेकिन प्रस्तावना की भाषा कहां से ली गई है, चलो हम वो भी जानेंगे आगे। भारतीय संविधान के स्रोत, याद रखिएगा स्रोत में आपसे क्वेश्चन हमेशा बनता है और हमेशा बनेगा। तो सबसे पहले जान लीजिएगा कि भारतीय संविधान का निर्माण कितने समय के अंदर हुआ था, तो दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन में हुआ था। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को ही श्रेय जाता है इस संविधान को बनाने के लिए। अगर क्वेश्चन में यह पूछा जाए कि भारत का संविधान कब निर्मित हुआ, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को यह महामहिम राष्ट्रपति जी जिस समय राजेंद्र प्रसाद थे उनको सौंप दिया गया था। तो आपको याद रखना है कि जब तैयार हुआ था तो वो डेट थी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और जब रेडी हुआ था तो 26 जनवरी 1950 था। क्लियर है, मतलब लागू हुआ था। भारतीय संविधान विश्व में सबसे बड़ा लिखित संविधान है, तो यह पॉइंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि बड़ा लिखित संविधान किसका है, भारत का संविधान बड़ा संविधान है, यह बात भी आपको याद रखनी है। भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव, यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि सबसे ज्यादा इफेक्ट किसका पड़ा है, तो भारतीय शासन अधिनियम 1935 का पड़ा है, जिसमें से दो बटे तीन भाग जो है 1935 से हमने भारत के संविधान से लिया है। क्लियर है, यह बात आपको याद रखनी है जो मैंने ऊपर अभी बताया। वर्तमान में भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में लगभग 200 अनुच्छेद ऐसे हैं जो 1935 अधिनियम से बिल्कुल हूबहू लिए गए हैं। तो इसीलिए आप समझ सकते हो कि तीन सौ पंचानवे में से 250 अनुच्छेद अगर भारतीय अधिनियम शासन 1935 से ले लिए गए हैं तो आप समझ सकते हो कि 1935 जो अधिनियम शासन है वो कितना इंपॉर्टेंट होगा। इसके अलावा भारत के संविधान के निर्माण में 10 देशों के संविधान की अहम भूमिका है और 10 देशों के प्रमुख तत्वों को लेकर भारत का संविधान बनाया गया है। आइए वे जो देश हैं जानते हैं कि कौन से देश से क्या-क्या लिया गया है। एक एक पॉइंट हमने ऐसा जबरदस्त नोट करा है कि आपसे कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर नहीं जाएगा। क्लियर है? Any doubt? अब इस पॉइंट को अगर समझ लिया, इस पॉइंट को अगर आपने पढ़ लिया तो समझ लो पूरी तरीके से आपका एक नंबर पक्का हो जाता है। इसी स्लाइड में से एक नंबर, और हर स्लाइड में से समझ लो कि हर दूसरी स्लाइड या हर तीसरी स्लाइड में एक नंबर छुपा हुआ है इस वीडियो में, तो इसलिए पूरा ज्ञान आपको लेना है। देखिए, बात आती है संयुक्त राज्य अमेरिका की, जहां से सबसे ज्यादा चीजें हमने ली हैं। मौलिक_अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन। मौलिक_अधिकार सभी जानते हो, मौलिक_अधिकार का मतलब होता है Fundamental_Rights, यानी जो भी हम जानते हैं कि जिसको हम मैग्ना कार्टा कहा जाता है। मौलिक_अधिकार अभी पढ़ेंगे आगे तो हम उसको पूरी तरीके से जानेंगे। तो क्वेश्चन में आ सकता है कि भारत में जो Fundamental_Rights है, मौलिक_अधिकार है, वो किस संविधान से लिए गए हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका। न्यायिक पुनरावलोकन कहां से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका। संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचित राष्ट्रपति और उस पर महाभियोग। याद रखिएगा, राष्ट्रपति का जो निर्वाचन प्रक्रिया है और अनुच्छेद 61 में जो महाभियोग उस पर हम लगाते हैं ना, वो भी हम पढ़ेंगे आगे। ये भी कहां से लिया गया है? ये भी यूएसए से लिया गया है, अमेरिका से। न्यायाधीश को हटाने की विधि और वित्तीय आपात, ये भी संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। अगला पॉइंट आता है, यहां से एक इंपॉर्टेंट, दो फैक्ट इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं जो बच्चे बच्चे को याद रखना है कि हमारे देश में कैसी नागरिकता है। तो हमारे देश में एकल नागरिकता है, मतलब कोई भी व्यक्ति मात्र एक ही नागरिकता प्राप्त कर सकता है, इकहरी नागरिकता है। और अमेरिका में दोहरी नागरिकता है। वहां पर कैसी? वहां पर देश की भी नागरिकता होती है और राज्य की भी होती है, लेकिन भारत में देश और राज्य को अलग-अलग नहीं बांटा गया है और यह कहा गया है कि हर व्यक्ति को जो भारत में रहने वाला है उसको एक नागरिकता मानी जाएगी, ठीक है ना। तो क्वेश्चन में अगर पूछा जाए कि दोहरी नागरिकता किस देश की है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका की, और इकहरी नागरिकता किस देश की है, तो भारत की है। संसदीय शासन प्रणाली कहां से लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है। एकल नागरिकता का जो प्रावधान है वो ब्रिटेन से लिया गया है, इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा दोस्तों, बहुत बार पूछा गया है कि नीति निदेशक तत्व कहां से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। और राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की जो व्यवस्था है, यानी राष्ट्रपति किस तरीके से निर्वाचित होता है, और ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि आपातकालीन उपबंध जो है वो कहां से लिए गए हैं? ये भी आयरलैंड से लिए गए हैं। ब्रिटेन भी यहां पर नाम आता है, तो याद रखिए जब ब्रिटेन ना हो तो आप क्या लगाएंगे? आयरलैंड भी लगा देंगे, ठीक है ना, ये भी आपको याद रखना है। अगला पॉइंट आता है ऑस्ट्रेलिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही तो मैंने स्टार्टिंग में पूछा था कि प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है, तो भारत में ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा ली गई है। और संघ राज्य संबंध बहुत इंपॉर्टेंट है। संघ राज्य संबंध का मतलब है जो भी आप समवर्ती सूची पढ़ते हो, अनुसूची सेवंथ की बात करते हो, वो हम आगे अभी पढ़ाएंगे इसी स्लाइड के जस्ट, जस्ट बाद, ठीक है ना। तो प्रस्तावना की भाषा संघ राज्य संबंध, यानी जो केंद्र सरकार में और राज्य सरकार में जो संबंध होते हैं वो भी कहां से लिए गए हैं? ऑस्ट्रेलिया से। समवर्ती सूची का प्रावधान दोस्तों वो भी ऑस्ट्रेलिया से। याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन में यह आ जाए कि प्रस्तावना कहां से ली गई है, वो संयुक्त राज्य अमेरिका से, लेकिन प्रस्तावना की जो भाषा है, हम भारत के लोग, भारत को संपूर्ण प्रभुत्व, है ना, तो ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से। ये भी आपको याद रखना है, यही तो मैंने पूछा था आपसे।
मूल कर्तव्य भारत में कहां से लिए गए हैं? तो मूल कर्तव्य लिए गए हैं सोवियत रूस, रूस से लिए गए हैं, यानी सोवियत संघ ऑप्शन में आए तो भी मार देना, नहीं तो रूस के चक्कर में आप ढूंढते रहो, रूस ना मिले तो सोवियत संघ आपको दिख जाए, मारो ही ना, तो एक ही चीज है, ठीक है ना। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से लिया गया है, गणतंत्रात्मक जो शासन है वो फ्रांस से लिया गया है, संघात्मक शासन जो है वो कनाडा से, जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है संघात्मक शासन, और संविधान के संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद 368 दोस्तों ये दक्षिण अफ्रीका से और जर्मनी से दोस्तों लिया गया है आपातकालीन उपबंध। इसलिए आपातकालीन उपबंध ब्रिटेन हो तो ब्रिटेन मारो, जब आपका जर्मनी ना दिया हो, जब आपका ब्रिटेन जर्मनी दोनों ना दिया हो तब आप आयरलैंड मार सकते हो। इसलिए सबसे पहली प्रायोरिटी देनी है जर्मनी को, आपातकालीन उपबंध के लिए जाने जाते हैं। अब देखिएगा भारत_का_संविधान निर्मित हुआ। भारत_का_संविधान अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर को 370 धारा से हटाया गया और उसमें से एक राज्य हमारा क्या हो गया, हमारा एक राज्य क्या हो गया दोस्तों, कम हो गया। तो इसलिए यहां पर पहले 29 राज्य 7 केंद्र शासित प्रदेश थे। अब हमको क्या कर लेना, ये मैंने खुद जानबूझकर टाइप किया है। अब याद रखिएगा इसको जानबूझकर क्यों टाइप किया है, इससे आपको समझ में आएगा। तो आपको लिखना है कि भारत में अभी कितने राज्य हैं, 28 राज्य हो गए हैं फिर से, और यहां पर बढ़ गए हैं 9 केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं। लद्दाख जम्मू कश्मीर की बात करें तो बढ़ा दिए गए हैं। तो याद रखना है कि अनुसूचियों की बात करें तो 12 anusuchiyan हैं भारतीय संविधान में। तो पहली अनुसूची में क्या है, पहली अनुसूची में राज्य और केंद्र शासित प्रदेश का विवरण है। मात्र इतना ही अपने नोट्स में लिखना है, स्टार बनाइए, प्रथम अनुसूची लिखिएगा और लिख दीजिएगा राज्यों का विवरण, है ना। तो पहली अनुसूची में क्या है, राज्यों का विवरण है, ठीक है। दूसरी अनुसूची में क्या है, तो दूसरी अनुसूची में है पदाधिकारियों के वेतन भत्ते एवं पेंशन। यानी पदाधिकारी का मतलब क्या है, जो राष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति हैं, न्यायाधीश हैं, इनके वेतन भत्ते। तो याद रखना है कि जब भी क्वेश्चन में पूछा जाए कि पदाधिकारियों का जो वेतन भत्ता है वो किस अनुसूची में है, तो दोस्तों पदाधिकारियों का वेतन भत्ता सेकंड अनुसूची में है। अभी मैं पूरी तरीके से 12 अनुसूचियों को पढ़ाने के बाद मैं 5 ऐसी अनुसूचियां बताऊंगा जो सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछी जाती हैं। तीसरी अनुसूची कौन सी है, शपथ ग्रहण का प्रारूप, यानी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से लेकर ऐसे तमाम पदाधिकारी हैं जो शपथ लेते हैं तो उनका बहुत कौन सा अनुसूची है, तीसरी अनुसूची है। चौथी अनुसूची में क्या है, राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्रों की बात करें तो उसमें राज्यसभा बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में आता है कि राज्यसभा का प्रतिनिधित्व कौन सी अनुसूची में है, तो चौथी अनुसूची में है। यह बात दिमाग में हमेशा रख लेना, कई बार एग्जाम में ट्रेंड कर चुका है।
पांचवी अनुसूची, अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजाति, ऐसे प्रशासन की बा-, के बारे में हमारी अनुसूची बताती है कि पांचवी अनुसूची के बारे में क्या कहा गया है कि अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में जो कहा गया है वो किसमें है, पंच अनुसूची में उल्लेखित है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है, कहता है ये बताओ कि कुछ ऐसे राज्य हैं जिसमें जनजातियां रहती हैं, उनके प्रशासन के बारे में प्रावधान है, जैसे असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ऐसे राज्य जो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इनके जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान है, तो वो कौन सी अनुसूची है? वो है आठवीं अनुसूची। फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिएगा, बढ़ेंगे आगे की तरफ, ठीक है। चलिए अब देखिएगा दोस्तों, ये स्लाइड है, इसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, इससे ज्यादा क्वेश्चन आएगा ना। ये स्लाइड अगर आपने देख ली तो समझ लो एग्जाम क्लियर। एग्जाम क्लियर का मतलब है वो क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा जो भारतीय संविधान से आएगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। क्वेश्चन में यह पूछता है कि यह बताओ कि भारत का जो राज्य है, भारत के जो केंद्र हैं, यानी केंद्र तो एक ही होगा ना, भारत के जो राज्य और केंद्र के बीच में जो स-, आपका रिलेशन होता है, संबंध होता है, वो किस अनुसूची में है? तो आंसर होगा सातवीं अनुसूची में। सातवीं अनुसूची केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा करता है और संघ सूची में 100 विषय रखे गए हैं, जो अभी मैं अलग से पढ़ाए, पढ़ाऊंगा आपको। राज्य सूची में 61 विषय और समवर्ती सूची में 52 विषय रखे गए हैं। यहां से ये विषय से क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो अगली स्लाइड में हम इन, इनको पूरी तरीके से खत्म कर देते हैं, खल्लास कर देते हैं, काम तमाम कर देते हैं, ठीक है ना। तो अभी केवल इतना याद रखना है कि सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्यों के बीच में जो रिलेशन होता है वही बताता है। आठवीं अनुसूची बच्चे बच्चों को पता होगा कि भारतीय जो संविधान में 22 भाषाएं हैं। जब क्वेश्चन में यह पूछा जाए कि अभी ये बताओ कि वर्तमान संविधान में भाषाएं कितनी हैं, तो 22 भाषाएं हैं। संविधान में अगर भाषाओं का उल्लेख पूछा जाए कि कौन से अनुसूची में संविधान की भाषाओं का उल्लेख है, तो वो है 22 भाषाओं का आठवीं अनुसूची में है, ठीक है। नौवीं अनुसूची क्या कहती है? पहला संविधान संशोधन 1951। अब याद रखो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार बना के। जब कहता है मूल संविधान में कितनी अनुसूची थी, तो मैंने आपसे कहा था कि 8 अनुसूची थी। संविधान बनने के बाद संशोधन हुए, तो फिर ये क्या हुआ, ये अनुसूचियां जुड़ती चली गई आगे। तो जब क्वेश्चन में ये पूछा जाए कभी, ये बताओ कि भारत का प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ, तो आंसर होगा 1951 में। प्रथम संविधान संशोधन जब हुआ था तो उसमें क्या जोड़ा गया, तो आंसर होगा नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया। क्वेश्चन नंबर 3, नौवीं अनुसूची कौन से संविधान संशोधन से जोड़ी गई, तो आंसर होगा पहले संविधान संशोधन से। याद रखना है दोस्तों, इसमें राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण, याद रखिए नौवीं अनुसूची में कौन सी चीजें आती हैं, संपत्ति का ब्यौरा आता है। तो स्टार बना के लिख लेना, पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ तो नौवीं अनुसूची आई जिसमें संपत्ति का लेखा जोखा रखा गया है। पॉइंट नंबर नेक्स्ट, दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची एंटी डिफेक्शन से संबंधित है, यानी दल बदल संबंधी प्रावधान। जब भी कोई नेता राजनीति परिदृश्य से दल बदलता है, ऐसे आप याद कर सकते हो देसी भाषा में, तो वो दोस्तों दसवीं अनुसूची में। अब कैसे याद करोगे, दस तो दल, दस का मतलब है दल, है ना, दस दल, लगभग लगभग समान बॉयज जो है, सेम बॉयज निकल रही है, तो दसवीं में दल आएगा। और संबंधी प्रावधान कौन से संशोधन से, बावनवा संशोधन हुआ उन्नीस सौ पचासी में। एक बार सन भूल जाना लेकिन संशोधन मत भूलना, ये संशोधन दो बहुत पूछे जाते हैं और ये भी संशोधन दोस्तों दो बहुत पूछे जाते हैं, तो चार चीजें तो हमेशा याद रखना है। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज, पंचायती राज का मतलब होता है जहां पर हम ग्राम पंचायतों में आजकल चुनाव जो होते हैं ना, तो हम कहते हैं ग्राम स्तर पर कौन लड़ेगा, ये लड़ेंगे, तो ग्राम पंचायतों का जो गठन हुआ वो ग्यारहवीं अनुसूची में। इसके विपरीत जो शहरी में, शहरों में क्या होता है ना, नगर पालिकाएं होती हैं, ऐसे ही नगर निकायों का जो गठन हुआ है वो बारहवीं अनुसूची में। कल को क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि ये बताओ कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन में क्या है, तो आप याद रखना पंचायती राज। पंचायती राज कौन से संविधान संशोधन में है, तो आप याद रखना तिहत्तरवें में। और अगर पूछ लिया जाए नगर निकाय या नगर पालिका, तो आप बारहवीं अनुसूची, कौन से संविधान संशोधन, चौहत्तरवें संविधान संशोधन है ना, इसमें ग्यारहवीं है, इसमें बारहवीं है, इसमें तिहत्तर है, इसमें चौहत्तर है, लगभग लगभग एक, एक ही जो है, कुछ भी फर्क नहीं होता, तिहत्तर चौहत्तर ग्यारहवीं बारहवीं, ऐसे आप याद कर सकते हो। भारतीय संविधान एक संघीय संविधान है। इसके लिए यानी जो संघीय संविधान का मतलब है ना, संघीय संविधान का मतलब यह होता है कि सारा जो लेखा जोखा होता है वो केंद्र की तरफ झुकाव होता है। तो भारतीय संविधान एक संघीय संविधान है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना और नीचे अंडरलाइन कर लेना संघीय संविधान पर। इसलिए संविधान की सातवीं अनुसूची, जो अभी मैंने ऊपर पढ़ाई ना सातवीं अनुसूची, जिसमें विषयों का उल्लेख है कि कौन सी अनुसूची में कौन सा विषय है, तो याद रखना है कि जो सातवीं अनुसूची है वो तीन भागों में बटी है। एक है संघ सूची, एक है राज्य सूची और एक है समवर्ती सूची। अब मैं आपको अधिक जानकारी के लिए बता देता हूं कि संघ सूची का मतलब होता है कि जहां पर केंद्र कानून बनाए, राज्य सूची का मतलब है कि जहां पर स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य कानून बनाए, और समवर्ती सूची का मतलब है कि जहां पर केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कानून बनाए। ये सभी कहां से लिए गए हैं, मैंने आपको बताया कि समवर्ती सूची भारत के संविधान में ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। याद रखिएगा ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो याद रखना है कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में भारतीय संविधान की सातवीं सूची बटी है। क्लियर है? अब हम जान लेते हैं एक एक को अच्छी तरीके से। कई बार एग्जाम में पूछता है कि ये बताओ कि भारतीय सेना जो है, इंडियन आर्मी, कौन सी सूची में है। कई बार ये पूछ लेता है कि जो शिक्षा है, एजुकेशन है, जो हर बच्चे को मिल रही है आजकल, वो किस अनुसूची में है। कई बार ये पूछ लेता है कि ये बताओ कि जो आपकी बैंकिंग सेवाएं हैं वो किस अनुसूची में है। तो यार ये तो ज्ञान होना चाहिए ना, अधूरा ज्ञान आपको नहीं लेना है। तो संघ सूची जो यहां पर है राष्ट्रीय महत्व से संबंधित, यानी हम कह सकते हैं कि जहां पर संघ की बात करें, संघ का मतलब आपको याद रखना है जो केंद्र है, जहां पर केवल केंद्र को बनाने का अधिकार हो, केंद्र को ही जो है कानून बनाने का अधिकार हो, तो समझ लो संघ सूची। अब ये इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लेना। अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि संघ सूची में कितने विषय आते हैं, तो 100 विषय। आपको सब कुछ नहीं लिखना, स्टार बना के संघ सूची 100 विषय इतना लिख लेना है। अगले स्टार में कौन कौन से विषय हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे सेना, Indian army, Indian navy, Indian air force, जाने कितनी सेनाएं हैं, तो हम ये कह सकते हैं जो भी सेना के अंतर्गत है वो संघ सूची के अंतर्गत आएगा। विदेशी मामले, रक्षा, जो भी बजट होगा, रेल है, डाक है, परमाणु ऊर्जा, नागरिकता, संचार, जो करेंसी, जितनी बैंकें, स्टॉक एक्सचेंज जो भी आपके होते हैं, जनगणना, आयकर तथा निगम कर, ये सभी किसमें आते हैं? ये सभी केंद्रीय सूची में, संघ सूची में आते हैं, यूनियन कैटलॉग में आते हैं। क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इसमें से यही इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं, इतने ही कई बार एग्जाम में पूछ लिए गए। और याद रखना है, रक्षा, सेना, विदेशी मामले बहुत बार पूछे जाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है, अगली स्लाइड में ये सूची खत्म। लो भैया अगले चैप्टर पे चलेंगे। स्टेट लिस्ट का मतलब होता है राज्य सूची। राज्य सूची में क्या होता है कि क्षेत्रीय महत्व से संबंधित विषयों की, यानी जो सब्जेक्ट होते हैं, उनको वरीयता देते हुए संविधान द्वारा कानून बनाने का अधिकार राज्य विधानमंडल को प्रावधान प्रदान किया गया है। मतलब क्या है, संघ सूची में जो कानून बनाएगा वो केंद्र बनाएगा, राज्य में बनाएगा वो राज्य बनाएगा, है ना। ऐसे ही राज्य सूची में विषय कितने हैं, 61 विषय हैं। संघ सूची में 100 विषय हैं, राज्य में 61 हैं। कौन कौन से हैं? न्यायालय है, न्यायालय का मतलब हाई कोर्ट, राज्य है, राज्य पुलिस की बात करता है, जिला अस्पताल है, सफाई है, पशु है, सिंचाई है, कृषि, सड़क, वन, रेलवे पुलिस, रेलवे पुलिस देखिए इसमें आती है, और वन, वाट एवं नाप। अब याद रखिएगा, जितने भी नापें होती हैं हमारे कृषि विभाग में, कृषि से संबंधित, पुलिस से संबंधित, न्याय भी रखा गया। देखिए न्याय, ये काफी बार पूछा था, न्याय, पुलिस, और एक और याद रखना है कारागार।
कारागार, ये तीन चीजें आपकी राज्य सूची में आती हैं, इसलिए आपको याद रखना है। और सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है वो यही पूछा जाता है, कृषि सिंचाई। कृषि सिंचाई और पुलिस पूछा जाता है। तो हर राज्य की पुलिस केंद्र के अंतर्गत नहीं आती है। पुलिस, कृषि, सिंचाई, न्यायालय, कारागार, ये सभी दोस्तों आते हैं किसके अंतर्गत? राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, समवर्ती सूची को जान लेते हैं और पूरी तरीके से खत्म करते हैं, क्योंकि एक ही चीज पूछी जाती है, एजुकेशन। कई बार एग्जाम में पूछा गया कि यह बताओ कि जो भारतीय शिक्षा है, एजुकेशन है, बहुत सारे बच्चे समवर्ती सूची को ना लगाकर केंद्रीय सूची, संघ सूची लगाकर चले आते हैं। उनको लगता है कि एजुकेशन तो बड़ा डिपार्टमेंट है, संघ में लगा दें, आंसर हो जाएगा जी नहीं। संशोधित करके कर दिया गया है समवर्ती सूची में। तो याद रखना है कि समवर्ती सूची में उन विषयों को सम्मिलित किया गया है जिस पर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों कानून बना सकते हैं। मतलब राज्य सरकार और केंद्र जब दोनों कानून बनाए तो उसका मतलब है समवर्ती सूची होगा। दोनों सरकारों द्वारा बनाए गए कानून में गतिरोध उत्पन्न होने पर केंद्र सरकार के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। अगर दोनों जो है कानून आपके सटीक नहीं बैठ रहे हैं, यानी आपस में भिड़ जा रहे हैं, केंद्र कह रहा नहीं हमारा, राज्य कह रहा नहीं हमारा, तो वो केंद्र का ही क्या होगा, माना जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा कानून ही लागू हो जाएगा, अपने आप लागू हो जाएगा। समवर्ती सूची में विषय कितने हैं? बावन विषय हैं। और याद रखना है सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला पॉइंट है शिक्षा। शिक्षा, दीवानी एवं फौजदारी, मुकदमे, श्रम कल्याण, कारखाने, समाचार पत्र इंपॉर्टेंट है। जितने भी न्यूज़पेपर आते हैं वो समवर्ती में आते हैं। वन, आर्थिक और सामाजिक नियोजन ये इंपॉर्टेंट है। प्रदूषण नियंत्रण, ये दो तीन हमने बताए हैं, तीनों इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। प्रदूषण नियंत्रण जो आपका पॉल्यूशन होता है, न्यूज़पेपर है और शिक्षा, ये सभी किसमें आते हैं? समवर्ती सूची में आते हैं, कंकरेंट लिस्ट में आते हैं। क्लियर है? सबसे महत्वपूर्ण जो चैप्टर है भारतीय संविधान का वो है मूल अधिकार। मूल अधिकार है, यहां से क्वेश्चन इतने बनते हैं कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आना ही आना है। एक क्वेश्चन मूल अधिकार से आना है, तो दो स्लाइड के अंतर्गत हम इस मूल अधिकार को पढ़ लेते हैं। तो याद रखिएगा कि मूल अधिकार क्या होते हैं, तो मूल अधिकार दोस्तों Fundamental_Rights होते हैं। Fundamental_Rights का मतलब क्या होता है कि जो नागरिकों को मिलने चाहिए। वे अधिकार जो व्यक्ति के जीवन के लिए मौलिक तथा अनिवार्य होते हैं, मतलब हमें जीने के लिए, यानी हमें अगर जीना है तो हमें अधिकार मिलने चाहिए, हमें बेड़ियों में जकड़ कर नहीं कोई रख सकता है। हम स्वतंत्र हैं, भारत का नागरिक स्वतंत्र है, और अगर स्वतंत्र है तो वो नागरिक को कुछ अधिकार दिए जाते हैं, वही दोस्तों Fundamental_Rights कहलाते हैं, मूल अधिकार कहलाते हैं।
भारत के संविधान में मूल अधिकार कहां से लिए गए हैं? भारत के संविधान में मूल अधिकार लिए गए हैं अमेरिका से लिए गए हैं, यूएसए से लिए गए हैं। ये भी पॉइंट आप पढ़ चुके हैं, अगर नहीं पढ़ा है तो लिख लीजिए स्टार बना के। भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को सात मूल अधिकार प्रदान किए गए थे। ये थे पर देखिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो जब क्वेश्चन में पूछा जाए, दो स्टार बना के क्वेश्चन लिख लीजिएगा कि मूल संविधान में कितने मूल अधिकार थे, तो सात थे। और पॉइंट नंबर नेक्स्ट, जब क्वेश्चन में पूछा जाए कि वर्तमान संविधान में कितने मूल अधिकार हैं, तो आपको आंसर होगा छह। याद रखिएगा, जब मूल पूछे यानी संविधान जब बना था तो मूल अधिकार थे सात थे, और जब वर्तमान में पूछा जाए तो वर्तमान में जो मूल अधिकार है वो छह हैं। अब एक कहां गया? क्या भाई कोई खा गया या खत्म हो गया या पूरी तरीके से निकल गया कोई? जी नहीं। चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ उसी दौरान, उन्नीस सौ उन्यासी की बात है, संपत्ति का एक अधिकार हुआ करता था, उसको हटा दिया गया मूल अधिकार से। और यह बात याद रखना है कि चौवालीसवां संविधान संशोधन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है और बहुत सारे बच्चे बयालीसवें संविधान संशोधन को लगाकर चले आते हैं, ये आप सभी जानते हो, खुद भी जानते हो आप, ठीक है। तो इसलिए ये गलती मत करना कि मूल संविधान में जो आपके अधिकार थे वो थे सात, एक हटा दिया गया, छह हो गए, और वो हटाया कौन से संविधान संशोधन से गया है, न कि बयालीसवें से बल्कि चौवालीसवें से। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 या उन्यासी की बात करें तो हटाया गया दोस्तों, और उसको एक कानूनी अधिकार, ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि जो संपत्ति का अधिकार है वो वर्तमान में कौन सा अधिकार बन गया है, तो वो कानूनी अधिकार का हिस्सा बन गया है, ठीक है। तो स्टार बना के लिख लेना, संपत्ति का अधिकार हटाया गया, संपत्ति का अधिकार कौन से संविधान संशोधन से, संपत्ति का अधिकार अब क्या बन गया है, तो कानूनी अधिकार या विधिक अधिकार। कभी-कभी ऑप्शन में कानूनी अधिकार नहीं देता है, विधिक अधिकार दे देता है, तो विधिक अधिकार भी आपको लगाना है, यानी ये भी लॉ से ही डिपेंड करता है। तो मूल संविधान की बात करें तो सात थे, वर्तमान में कितने हैं, छह हैं। कौन से हैं? एक समानता का अधिकार है, एक स्वतंत्रता का अधिकार है, एक शोषण के विरुद्ध का अधिकार है। कल को क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है जीके की क्लास, जीके के जो है क्वेश्चन पेपर में कि भैया इनमें से कौन सा मूल अधिकार नहीं है, तो आपको छह याद होने चाहिए, कोई भी शॉर्टकट नहीं है। मैंने कहा सब कुछ पढ़ना है, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक शिक्षा का अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये छह हैं। अब इनको हम एक एक करके देख लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन तो भैया यहीं से बनेगा। हमने कहा सब कुछ पढ़ना है, एक बार लिख कर सब कुछ एक बार रिवीजन अगर कर लोगे तो चीजें बहुत आसान हो जाएंगी, आप विश्वास नहीं करोगे। क्योंकि चीजें क्या ना, हमारे अलमारी में किताबें तो रखी होती हैं, बहुत सारी किताबें हैं, मतलब आप सभी के हमारी अलमारी में किताबें तो बहुत सारी रखी होती है हर बच्चे के पास, लेकिन पढ़ता कौन है, और जो पढ़ता है वो निकल जाता है। ये बात सच है, कड़वी है, मगर सच है।
दोस्तों, पहला अधिकार है समानता का अधिकार। हम इसी स्लाइड में पहला अधिकार लेते हैं, समानता का अधिकार, यानी ये रहा समानता का अधिकार जो अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक जाता है। आपको लिख लेना है, यहां पर बढ़ा के 14 से लेकर 18 तक जाता है। और याद रखना है दोस्तों, यहां पर 14 से लेकर 18, जिसमें 14 अनुच्छेद ये कहता है कि कानून के समक्ष समानता, यानी सभी समान है, कानून की नजरों में सभी समान है। पंद्रहवां अनुच्छेद कहता है, जो जो इंपॉर्टेंट होगा वो मैं बता दूंगा। पंद्रहवां इंपॉर्टेंट ये कहता है कि धर्म, नस्ल, जाति, लिंग के आधार पर हम किसी से समाज में रह रहे लोगों के बीच में भेदभाव नहीं करेंगे, चाहे वो कोई भी धर्म का हो, नस्ल का हो, जाति का हो, लिंग का हो, कोई भी भेदभाव नहीं करेंगे। राज्य के अधीन नौकरियों के समान अवसर दिए गए हैं, यानी सोलहवें में और ओबीसी और एससी कैटेगरी में कुछ आरक्षण दिया गया है जो एक अपवाद है, ठीक है ना। राज्य के अधीन नौकरियों का समान अवसर, अगर क्वेश्चन में ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। राज्य के अधीन नौकरियों में समान अवसर दिए गए हैं अनुच्छेद 16 में, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार इसमें से समानता का अधिकार में ये दोनों आपको भूलने नहीं है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में यह कहता है कि ये बताओ अस्पृश्यता का संबंध किससे है, और पिछली बार तो क्वेश्चन यही पूछ लिया था, कहता है ये बताओ कि अनुच्छेद 17 का संबंध किससे है। तो अस्पृश्यता का यहां पर मतलब मैं आपको बता देता हूं कि जब भी छुआछूत बीमारी की बात करते हैं, यानी छुआछूत से आपको जो है परेशानी है, यानी कोई बात जो है, कोई व्यक्ति ऐसा है जो भेदभाव कर रहा है एक समाज में, तो आपको याद रखना है छुआछूत से जो आपका निषेध है, अस्पृश्यता से निषेध है, सभी को समान समझा गया है, तो अनुच्छेद 17 को आपको याद रखना पड़ेगा। उपाधियों का निषेध, यानी कोई भी जो है उपाधि नहीं ले सकता है, कोई भी उपाधि गैर उपाधि नहीं ले सकता है, तो वो अनुच्छेद है 18। और अगला पॉइंट है कि स्वतंत्रता का अधिकार। याद रखिएगा भारत में फ्रीडम आपको दी गई है क्योंकि भारत लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। और अगर क्वेश्चन में कल को यह पूछा जाए कि यह बताओ कि भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो अनुच्छेद 19 से 22 के अंतर्गत आता है। यह बात दिमाग में फीड कर लेना है। अनुच्छेद उन्नीस सौ उन्नीस से 22 के अंतर्गत क्या आता है? स्वतंत्रता का अधिकार आता है। याद रखना है गाइस, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अस्त्र शस्त्र रहित तथा शांतिपूर्वक सम्मेलन की स्वतंत्रता, 6 से 7 प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। समुदाय और संघ निर्माण की स्वतंत्रता।